अगर आपने अपने सुबह को कंट्रोल कर लिया तो आप पूरे दिन को कंट्रोल कर लेंगे सुबह को जीत लो तो पूरे दिन को जीत लोगे दिन की शुरुआत सही तरीके से करोगे तो बाकी का पूरा दिन अपने आप एक तरीके से सेट हो जाएगा लिखो कि सुबह उठके क्या क्या करना है ये सबसे ज्यादा important है जितना आप normal सोते हैं उससे 30 मिनट कम सो और ये समय आप खुद को दो क्या आप अपनी जिन्दगी से खुश हैं? क्या आप वो बन गए हैं जो बनना चाहते थे? अगर आपका जवाब हाँ है तो प्लीज सुनना बंद करें लेकिन अगर नहीं और आप जिन्दगी में ग्रो करना चाहते हैं आगे बढ़ना चाहते हैं तो सुनते रहें सिर्फ एक दिन नहीं हर दिन, हर सुबह हर दिन की शुरुवात कम से कम पाँच मिनट पावरफुल एनरजी के साथ करें बस पाँच मिनट की पॉजिटिव एनरजी आपके पूरे दिन को चेंज कर देगा और अगर लगातार के पॉजिटिव थौट से आप अपना पूरा दिन बदल सकते हैं तो यकीनन आप अपनी पूरी जिन्दगी बदल के रखतेंगे क्या आप और ज्यादा कर सकते हैं क्या आप और ज्यादा बन सकते हैं और अगर आपको पता है कि आप और ज्यादा कर सकते हैं आप कुछ और बन सकते हैं तो आपको खुछ से वादा करना होगा कि मैं अब और ज्यादा करूँगा कुछ और बनूँगा इसलिए आपको शुरुवात करनी होगी अभी से राइट नाउ आपको अभी से वादा करना पड़ेगा कि अब से हर सुबह एक ऐसे माइंड सेट के साथ उठूँगा जिसे जिन्दगी से प्यार है आप हारोगे नहीं आप जीत जाओगे अगर जीत नहीं सके तो कुछ सीख जाओगे इसलिए जीत जाओगे क्योंकि आपने खुद को सुबह को जीतने के लिए तैयार कर रखा है सुबह उठते ही आपका सबसे पहला काम होना चाहिए शुक्रियादा करना, थैंक्स बोलने का, धन्यवाद देने का शुक्रियादा करो कि आप जिन्दा हो उन हर चीजों के लिए थैंक्स बोलो जो आपके पास हैं उन हर चीजों के लिए थैंक्स बोलो जिसे आप हलके मिलेते हैं पूरे दिन के लिए अपना intention सेट करो, पूरे दिन के लिए अपना goal सेट करो जो कुछ भी आप चाहते हो, उसके लिए advance में thanks बोलो बोलो कि ये खुबसूरत दिन के लिए तेरा शुक्रिया मुझे मेरे सपने पूरे करने के लिए एक और मौके के लिए शुक्रिया मुझे इतना सब कुछ देने के लिए शुक्रिया मेरे चेहरे पे इस खुबसूरत मुस्कुराहट के लिए शुक्रिया हर हसी, हर एक पल के लिए शुक्रिया दिन में क्या करना है उसके बारे में एक रात पहले ही लिख लो फिर उसे पूरा करने के positive intention के साथ उठो सुबह का समय phone use करने के लिए नहीं है नहीं आपके जिंदगी में चलने वाले useless problem पे सोचने के लिए है सुबह का समय इसलिए है कि आप जो कुछ भी चाहते हो जो कुछ भी बनना चाहते हो उससे खुद को जोड़ पाओ खुद को वैसा महसूस कर पाओ एक कभी ना हिलने वाला सुबह का routine बनाओ एक consistent routine आपको वो result देगा जो आप चाहते हो पूछ खुछ से आज का दिन आप कैसा गुजारना चाहते हो आज कैसा feel करना चाहते हो दूसरों के साथ कैसा वैवहार रखना चाहते हो ध्यान रखना जिस तरह आप अपना दिन स्टार्ट करना चाहते हैं लगबग आप वैसा ही दिन जीते हैं अगर आप यकीन करते हो कि आज का दिन amazing होने वाला है तो इसके chances कई गुना बढ़ जाते हैं कि आज का दिन भी amazing ही गुजरने वाला है अगर आप इस intention के साथ दिन की शुरुआत करते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए आज का दिन amazing होगा आज आप खुश रहोगे तो आप वैसा ही दिन गुजरने वाले हो अगर आप इस तरह से दिन की शुरुआत नहीं करोगे तो धीरे धीरे तूट जाओगे जहां आज हो आने वाले कुछ सालों बाद भी वहीं रहोगे अगर positive mindset के साथ नहीं उठे तो negativity आपको हर तरफ से घेर लेगी आपको तोड़ देगी इसलिए आपको तयार रहना होगा negativity से बचने के लिए जिन्दगी की और उल्जनों से बचने के लिए अपने फोन से बचने के लिए आपको spirit शो करनी पड़ेगी जैसे जिन्दगी चाहते हो उसके पीछे हाथ धोके नहीं नहाद हो के पीछे पड़ जाओ यह आपके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है हर हाल में हासिल करना है तो करना है दिन भर का प्लान बनाओ अगर आपको पता होगा कि कहा जाना है तो देर सबेर पहुँची जाओगे लेकिन बिना प्लान के बिना विजन के का डिरेक्शन होता है वो चानते हैं कि कहा जाना है इसलिए वो वहाँ पहुच भी जाते हैं इसलिए सुबह सबसे ज्यादा इंपोर्टन चीज़ है कि खुद को एक पावरफुल स्टेट में ले आओ अगर आप एक ग्रेट मूड में हो तो डेफिनिट्ली एक ग्रेट रिजल्ट पालोगे जितना ज्यादा अच्छा आपका एटिट्यूड होगा आपका रिजल्ट भी उतना ही ज्यादा अच्छा होगा उतनी ही अच्छी तरह से आप हर चैलेंज का सामना कर पाओगे किसी भी मुश्किल से लड़ पाओगे इसलिए सबसे पहले खुद को एक ग्रेट मूड मिलाओ कुछ भी करो जो कर सकते हो जैसे मेडिटेशन, बुक रेडिंग, पावर्फुल आडियो रिस्लिंग, ग्रैटिट्यूड, म्यूजिक, एक्सरसाइब ये सबी एक अच्छे ऑप्शन्स हैं आपको ग्रेट जोन में लाने के लिए अगर आपका माइंड पॉजिटिव और क्लियर है, आप कुछ भी हैंडल कर सकते हैं लेकिन ऐसा ना करने से क्या होगा वो आप जानते हो अपने अभी के लाइफ को देख लो, एक्साम्पल के तौर पे बहुत सारे लोग हैं जो सुबह ऐसा नहीं करते हैं बहुत सारे लोग हैं जो खुश नहीं रहते हैं इसलिए आपको बहुत सारे लोग नहीं बनना है आपको उन 5% लोगों में आना है जो हर सुबह को चीत लेते हैं सुबह सुबह शीशे के सामने खड़े हो जाओ और बार बार बोलो कि आज का दिन जबर्दस जाने वाला चाहे कुछ भी हो जाए मैं हर तरफ सिर्फ अच्छा ही देखने जा रहा हूँ चाहे कुछ भी हो जाए मैं सही चीजे ही करूँगा चाहे कुछ भी हो जाए आज मैं अपना सब कुछ जोंग दूँगा आज मैं अपना पूरा बेस्ट दूँगा इसलिए मेरा कल बेटर होगा हर किसी के पास दिन के 24 घंटे ही होते हैं लेकिन कुछ नाम बना जाते हैं, तो कुछ गुमनामी में खो जाते हैं, आप खोने के लिए नहीं बने हो, उठो और नाम बनाने में लग जाओ, जीओ एक खुबसूरत मुस्कुराहट के साथ, यकीन करो आप एक great life deserve करते हो, इसलिए उठो और वैसी life बनाओ, अगर आप ने अपने सोचने के तरीके को बदल लिया, फिर आप अपनी पूरी जिंदगी ही बदल देंगे, so, कैसे आप अपनी thinking change करते हो, कैसे आप अपने body को change करते हो, सही diet से, सही workout से, आप अपनी body को change कर सकते हो, बिल्कुल इसी तरह आपकी thinking भी है, positive attitude, positive affirmation, और belief के diet से, नई knowledge और self development के diet से, आप अपने thinking को change कर सकते हो, अगर आप यह सीख गए कि, कैसे बदल ला है, आप बदल जाएंगे, mind को books का workout कराओ, audio का workout कराओ, books और audio, आपके mind को greatness की तरफ ले जाएंगे, खुद की तरक्की के लिए ज्यादा सीखो, खुद की तरक्की के लिए ज्यादा करो, वो चीज़ें करो, वो formula उपनाओ, जो कामियाब लोगें ने किया है, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं आज के दिन के लिए grateful हूँ, खुद से हर दिन कहते रहो, कि आज एक खुबसूरत और amazing दिन होगा, आज कुछ चमतकार होगा, आज कुछ amazing होगा, डरना मत के कुछ छूट रहा है, इस बात से डरना के कहीं आप, सेम जगह पे ही तो नहीं, टिके हुए हो, जहां आज हो, आज से एक साल, आज से पांच साल, आज से दस साल, EMI और बिल्स पे करने का संगर्श, एनर्जी और स्टैमिना के लिए संगर्श, अपने जिंदगी में पैशन ढूटने के संगर्श, खुद को visualize करो, कि आज का दिन कैसा होगा, कैसे आप चाहते हो, visualize करो कि आज से एक साल बाद कैसे जिंदगी चाहते हो, विजुलाइज करो कि आज से पांच साल बाद या दस साल बाद कैसी जिन्दगी चाहते हो हर दिन करो धीरे धीरे आपको अपनी जिन्दगी से प्यार हो जाएगा क्योंकि ये जिन्दगी आपने बनाई है अपने लिए झाल जिन्दगी जिन्दगी करो जाएगा क्योंकि जिन्दगी ये जिन्दगी जिन्दगी क्योंकि जिन्दगी झाल प्रोंकि झाल